हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस बहुत ही प्यारे से सेशन में। और ये सेशन स्पेशली हमारे class 12th के बच्चों के लिए है जिन्होंने कॉमर्स ले रखी है। तो बच्चों आज के इस सेशन में हम जानेंगे वो बेस्ट बुक्स जो कि आपको class 12th commerce के लिए खरीदनी है, अगर अभी तक आपने नहीं खरीदी है तो। बच्चे अक्सर मैं देखती हूँ कंफ्यूज रहते हैं कि मैम हम कौन सी बुक्स खरीदें, अभी खरीदें, हमारे जो टर्म वन के एग्जाम्स है उस टाइम पे खरीदें या फिर हाँ बोर्ड्स के टाइम पे खरीदें। तो यार the best thing to do is कि आप बोर्ड्स के टाइम पर अगर खरीदोगे तो you will have that limited amount of time कि जिसमें आपको प्रिपेयर करना होगा, उन सारी बुक्स को देखना होगा, which is not possible. So उतना ही पैसा तब भी खर्चना है, उतना ही पैसा अब भी खर्चना है, तो फिर अभी खर्च लो and you will have a lot of time that you can refer those books. So I suggest कि आप लोग अभी से ही अपनी बुक्स को खरीद लें। एक बारी मैं आपको बता भी देती हूँ कि कौन सी बुक्स आप लोगों को खरीदनी है हर एक सब्जेक्ट के लिए जो कि कॉमर्स में आप लोगों ने लिया है, और हम एक एक करके सारी बुक्स को देख लेंगे। अब बात यहाँ पे ये आती है कि मैम एनसीईआरटी तो हमारे पास है ही, तो फिर रेफरेंस बुक खरीदने की जरूरत क्यों है हम लोगों को? देखो यार बहुत सिंपल सी बात है, एनसीईआरटी एक बेस होता है हर सब्जेक्ट के लिए, हमें पढ़ना जरूर होता है एनसीईआरटी, हम एनसीईआरटी को छोड़कर नहीं जा सकते। बट एनसीईआरटी के अंदर उस लेवल के क्वेश्चंस नहीं होते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। एग्जाम्स में अक्सर घुमा फिरा के क्वेश्चंस आ जाते हैं, कुछ कुछ, not every question, but हाँ कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो कि थोड़े हाई लेवल क्वेश्चंस होते हैं, घुमा फिरा कर आते हैं। और ऐसे क्वेश्चंस को आप तभी एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकते हो जब आप लोगों ने प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करी होगी, जब आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करा होगा, एक ही टॉपिक के बहुत से पॉसिबल क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करा होगा। और ये चीज पॉसिबल कब हो पाती है? जब आपके पास रेफरेंस बुक्स होती हैं और उन रेफरेंस बुक्स को आप असली में रेफर करते हो, उनसे पढ़ते हो, उनसे क्वेश्चंस को देखते हो, तो it makes your task very very easy. So it's really very important कि आप लोगों के पास एक या दो हर सब्जेक्ट की ऐसी बुक्स होनी चाहिए जिसको आप रेफर कर सको, जिससे आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सको, स्पेशली क्योंकि वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, वही आपके बोर्ड एग्जाम्स में आपको काम आने वाली है। फटाफट से एक एक करके हम सारे सब्जेक्ट्स की रेफरेंस बुक पे ध्यान देंगे। सबसे पहले आता है Accounts. अब Accounts एक ऐसा सब्जेक्ट है बच्चों जिसके अंदर प्रैक्टिस बहुत ज्यादा जरूरी है, like it's a practical subject है ना। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में आप सिर्फ ऐसा नहीं है कि एक बार ही कर लिए क्वेश्चन, एक दो कर लिया और हो गया काम, नहीं, you have to practice a lot. तो ऑब्वियसली एनसीईआरटी से तो आपको प्रैक्टिस करनी ही है, एनसीईआरटी तो आपको बेस बना के चलना ही है, बट हाँ एनसीईआरटी के अलावा जो दो बुक्स Accounts की गुरु वाली किताब मानी जाती हैं, एक है डीके गोयल, दूसरा है टीएस ग्रेवाल। इनमें से आप कोई भी एक बुक खरीद सकते हो, ठीक है, कोई भी एक। मैं ये नहीं बोलूंगी कि आप दोनों को ही खरीद ली, अगर आपने दोनों खरीद लिए हैं तो अब तो देखो कुछ अच्छी बात है, दोनों से ही पढ़ लेना। स्पेशली टीएस ग्रेवाल के अंदर जो क्वेश्चंस का लेवल है वो बहुत ज्यादा होता है, अच्छा खासा हाई लेवल वाले क्वेश्चंस होते हैं। डीके गोयल कंसेप्ट को पढ़ने के लिए, चीजें पढ़ने के लिए, वो उसके लिए बहुत अच्छी है। सो यस, दोनों में ही क्वेश्चंस होते हैं, इसमें थोड़ा बेसिक लेवल, इसमें थोड़ा हाई लेवल क्वेश्चंस, बट हाँ दोनों ही बुक्स अच्छी हैं, तो कोई भी एक आप डिसाइड करके खरीद सकते हो। I will suggest only one. Alright, accounts के बाद बारी आती है हमारी Business Studies की। अब Business Studies के अंदर बच्चों आप लोगों को बहुत ज्यादा मैं बोलूंगी कि कॉन्सेप्ट को समझना है, थ्योरी है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, तो थ्योरी के लिए चीजों को समझने की जरूरत है। तो एनसीईआरटी आपको ज्यादा हेल्प तो देखो नहीं करेगी, बट पढ़ लेना उसको एक बारी। उसके अलावा जो बुक बहुत ही ज्यादा अच्छी है वो है पूनम गांधी की बुक। तो पूनम गांधी की बुक के अंदर कंसेप्ट्स को बहुत अच्छे से समझाया गया है। साथ ही में सुभाष डे और आर के सिंगला, ये तीन किताबें जो हैं ये मैं आपको बीएसटी के लिए रेकमेंड करती हूँ, और हर कोई इन तीन किताबों को ही रेकमेंड करता है Business Studies के लिए। तो इन तीनों ही किताबों में से आपको तीनों नहीं खरीद लेनी है, सब कुछ खरीद के घर पे नहीं बैठ जाना है और इतनी सारी बुक्स का अंबार नहीं लगाना है। कोई भी एक किताब इनमें से आपको खरीदनी है। वहीं पे अगर मैं आप लोगों को बात, मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करती हूँ यहाँ पर, बीएसटी के अंदर ना केस स्टडीज होती हैं बच्चों। तो अगर केस स्टडीज को प्रैक्टिस करना है, केस स्टडीज को प्रैक्टिस करने के लिए आप लोग या तो अलका धवन की एक बुक आती है उसको खरीद सकते हो, या फिर बुलजाय एक किताब आती है उसको खरीद सकते हो। ठीक है, तो इन दो बुक्स में से कोई भी एक बुक खरीद लीजिए अगर आपको केस स्टडीज को और अच्छे से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि बीएसटी के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं केस स्टडीज, एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। सो इट्स बेटर कि you purchase one of these also. So इन तीन में से एक और इन दोनों में से एक, ठीक है, बीएसटी के लिए दिस मच इज इनफ। फिर बात आती है Economics की, मैम का सब्जेक्ट। हाँ, तो Economics के अंदर बच्चों एनसीईआरटी हमारी बहुत ही, वैसे तो बुक हमें रेफर करनी चाहिए, बट एनसीईआरटी में उतना डिटेल में चीज़ों को नहीं दे रखा है, उतने अच्छे से चीज़ों को नहीं लिख रखा है। इसलिए जो है, जो बुक हर कोई रेकमेंड करता है और मैं भी रेकमेंड करती हूँ, वो है Sandeep Garg. It's like the best book for economics class 12th। आपको यहाँ पे class 12th के अंदर मैक्रो Economics पढ़नी है, ठीक है, class 12th के अंदर आपको इंडियन इको भी पढ़नी है, ठीक है। संदीप गर्ग की किताब बेस्ट है। टी आर जैन, वी के ओरी को भी आप रेफर कर सकते हो, या फिर सी बी सचदेवा की भी एक किताब है, थोड़ी पुरानी मतलब बुक है, बट हाँ चलती है ये भी Economics के लिए। सो इन तीनों में से वैसे I will recommend Sandeep Garg, नहीं तो अगर आपके पास कोई दूसरी बुक भी है तो भी काम चल जाएगा आप लोगों का, वो वाली बात है, ठीक है। सारी ही किताबें जो बताई हैं वो अच्छी ही हैं, वो टॉप नॉच बुक्स हैं हमारी। अब यहाँ पर एक और सब्जेक्ट है यार, ओके, एक और सब्जेक्ट हमारा यहाँ पे रह गया, दैट इज मैथमेटिक्स। और मैथमेटिक्स की तो हमने बात ही नहीं करी। तो मैथमेटिक्स के अंदर मैं आप लोगों को बता दूं कि Maths के अंदर जो किताब हर कोई बोलता है, एक तो एनसीईआरटी, एनसीईआरटी का एग्जाम्पलर मुझे बहुत अच्छे से याद है बच्चों, हमारे जो ट्यूशन टीचर होते थे Maths में class 12th में, वो हमें ये बताते थे कि आ, मतलब एग्जाम्पलर जो है ना उससे हर साल क्वेश्चन कहीं ना कहीं से उठाकर आता है। और जो एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स होते हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चंस तो होते ही हैं, बट एक्सरसाइज क्वेश्चन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं उसके एग्जाम्पल्स एनसीईआरटी के, है ना। तो एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स आपको अच्छे से आने चाहिए। एग्जाम्पलर, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जो है उसके भी आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और साथ ही में दो किताबें सबको पता है, आर डी शर्मा और आर एस अग्रवाल। अब बच्चों यहाँ पर आर डी शर्मा और आर एस अग्रवाल में से मैं अगर रेकमेंड करूँ तो R D Sharma is definitely like the go to book. मेरे हिसाब से वो थोड़ी बड़ी सी बुक लगती है, बट हाँ उसके क्वेश्चंस का लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। So you can purchase like one of them, एक परचेज कर लीजिए उन दोनों में से भी। एंड अगर परचेज भी, मैं ना यहाँ पे ये नहीं बोलूँगी कि हर किसी को परचेज, आपके अगर फ्रेंड्स हैं, best friends, school friends, and, uh, मैं यही समझती हूँ कि स्टूडेंट लाइफ में सबका एक बजट होता है, राइट। और मैं ये भी नहीं चाहती कि आप अपने माँ बाप के पैसे को बहुत ज़्यादा ज़ाया कर दो, किताबें खरीद खरीद के घर में रखते जाओ, तो I do not want that. या तो आप अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ कॉन्टी कर कर लाइक पैसा जमा करके साथ में बुक ले लो, ठीक है, कॉन्ट्रीब्यूशन अपना अपना दे दो, and like you guys can share the books. I think that's a very good idea, because हमारे साथ हमारे ट्यूशन में हमको बुक प्रोवाइड कर दी जाती थी एक हफ्ते के लिए एक को, एक, एक हफ्ते के लिए एक को, लाइक ऐसे भी हम लेके जा सकते थे रोटेशन में। So I think that's a very good thing, that saves your money also, and, uh, आप लोग लाइक सब साथ में उसको शेयर करोगे, पढ़ाई भी अच्छे से हो जाएगी। तो इन चीज़ों में कॉन्ट्रीब्यूशन अपना दिया करो, कॉन्ट्रीब्यूट क्या करो। So I hope this video helped you guys for all the books that you can get for all the subjects. तो बुक्स ले लीजिएगा, और अगर आप ले चुके हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कौन से सब्जेक्ट्स की बुक्स आपने इनमें से खरीद ली हैं, ठीक है। So I will see you all next time. Thank you so much, bye bye guys, see you later.